हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज हम आपको company law का जो internal exam हो रहा उसकी दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण जो क्वेश्चंस हैं जो आ सकते हैं उनके लिए हम यहाँ पर समझाएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो आपके लिए आपके एग्जाम की दृष्टि से होने वाला है। तो इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हम बता रहे हैं वो हो सकता है थोड़ी बहुत वहां लैंग्वेज चेंज हो जाए, प्रश्न ही होंगे, क्योंकि मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को पहले से भी दिया हुआ है और जो भी बताया है मोस्टली वही एग्जाम में आता है। तो आइए शुरू करते हैं कि आप अगर अपना internal exam देने जा रहे हो या मिड टर्म का एग्जाम देने जा रहे हो तो आपसे क्या-क्या पूछा जा सकता है। या तो कॉलेज ने पहले बता दिया होगा कि भाई कौन-कौन से चैप्टर्स आएंगे। अगर कॉलेज से सजेस्ट ना हो पाए हो, अगर कॉलेज से जानकारी ना मिल पाई हो, तो मैं जिन क्वेश्चनों को बता रहा हूं उनको आप तैयार कर लीजिए। जो लोग हमारे पेड क्लास से जुड़े हुए हैं उनके पास में सारे नोट्स, सारे पीडीएफ तुरंत दे रहे हैं। और अगर कोई नया बच्चा जुड़ना चाहे, कोई प्रॉब्लम हो रही हो, nine seven one nine eight triple one zero one, पूरे आपके bcom की बहुत अच्छे से तैयारी हम कराते हैं। तो आइए समझाते हैं कि भाई पहले नंबर पे क्वेश्चन नंबर वन कौन सा हो सकता है। मोस्टली जो यूनिवर्सिटीज हैं या कॉलेज हैं उन्होंने पहले नंबर पे जो क्वेश्चन रखा हुआ है वो इस प्रकार से रखा हुआ है कि कंपनी एक कानून द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति है, इसे स्पष्ट कीजिए। ठीक है, कंपनी एक कानून द्वारा बनाई गई कृत्रिम व्यक्ति है या कृत्रिम संस्था है, इसे आ, कृत्रिम व्यक्ति है, इसे अपने शब्दों में समझाइए। तो इस वाले में आपके लिए और कुछ कॉलेजों में रखा गया है कि कंपनी से आप किसे समझते हो, कंपनी से आप क्या समझते हो, इस तरह से आ रहा है ये प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें अर्थ ही लिखना है। ओके, कंपनी की विशेषताएं बताइए। ओके, अब यही प्रश्न जो मैंने बोला था कि स्पष्ट करो कि कंपनी कानून द्वारा बनाया गया एक कृत्रिम व्यक्ति है, वो यही प्रश्न है, बस आंसर दोनों का एक जैसे लख-, जैसा ही लिखना है। तो कंपनी से आप क्या समझते हो, कंपनी की विशेषताएं बताइए, ये क्वेश्चन एक हो गया। दूसरे नंबर पे जो क्वेश्चन मोस्टली पूछा जाएगा वो होता है कंपनी के प्रकारों का वर्णन कीजिए। अब ये प्रश्न आ सकता है कि कंपनी कितने प्रकार की होती है या कंपनी का वर्गीकरण कीजिए, इस तरह से भी आ सकता है। ओके, तीसरे नंबर पे जो मोस्टली आपसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन नंबर तीन पे, वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके फाइनल एग्जाम की दृष्टि के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और वो प्रश्न आता है कि कंपनी का प्रवर्तन, प्रवर्तन कैसे होता है, इसमें कौन-कौन सी प्रक्रियाएँ अपनाई जाती हैं। ओके, तीसरे नंबर का ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को जरूर तैयार कीजिएगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर, चौथे नंबर पे बहुत ज्यादा पूछा जाता है, कंपनी का प्रविवरण किसे कहते हैं? ये छोटे में पूछा जाता है, इसकी विशेषताएँ बताइए। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव में कंपनी की अंश पूंजी से आप क्या समझते हो? ये बहुत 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 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कंपनी की अंश पूंजी से आप क्या समझते हो? अंश पूंजी के प्रकारों का वर्णन करो। इसमें समता अंश पूंजी है, पूर्वाधिकार अंश पूंजी है, ये दोनों प्रकार की पूछी जाती हैं। अब जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अंश किसे कहते हैं? अंश, अंशों के प्रकार बताइए। ये क्वेश्चन काफी रिपीट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कंपनी के प्रकार, कुछ एक दो प्रकार जरूर आ जाएगा फाइनल एग्जाम में भी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कंपनी का जन्म कैसे होता है, यहाँ पर यह भी पूछा जा सकता है कंपनी का निर्माण कैसे होता है। ओके, देखो मैं बता रहा हूँ, पेपर में सेट नहीं कर रहा हूँ बेटा, लेकिन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बुक बहुत मोटी होती है, हम लोग क्या करते हैं उसको बहुत सरल कर देते हैं। क्यों कर देते हैं? एक तो हमारी भाषा शैली जो होती है आपकी वाली होती है, सरल होती है थोड़ी सी, और बुक में जो टफ लैंग्वेज यूज़ की हुई होती है वो हम सरल लैंग्वेज में सारा सब कुछ दे देते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ से जो भी पीडीएफ नोट्स दिया है ना उनमें कबाड़ भरा हुआ नहीं है, बहुत ही बढ़िया एकदम सरल लैंग्वेज में है और बहुत लोग तो उसको ज्वाइन भी किए हुए हैं। और मैं ये नहीं कहता कि आप जहां पढ़ रहे हो वहां पढ़िए, लेकिन कुल मिलाकर के अगर वास्तव में बेहतर तैयारी करनी होगी तो एक प्लानिंग के तहत करनी होगी। और इन क्वेश्चनों को आपके यहाँ हो सकता है थोड़ी भाषा चेंज हो जाए, लैंग्वेज चेंज हो जाए, लेकिन क्वेश्चन यही होंगे। और ये जो क्वेश्चन है अंश पूंजी वाला इंपॉर्टेंट है और इसके आगे का नहीं आना चाहिए। अगर इसके आगे का आया तो ऐसे सुन लो क्या आ सकता है। कंपनी की सदस्यता से आप क्या समझते हो और कंपनी की सदस्यता लेने के लिए क्या-क्या करना होता है और कंपनी के सदस्यों के अधिकार एवं कर्तव्य, ये पूछा जा सकता है। और आगे अगर पूछा तो वो कॉलेज ऐसा होगा कि समझ लो कि मैं समझ रहा हूं कि पूछना नहीं चाहिए 99%, लेकिन फिर भी अगर कोई पूछ रहा है तो कंपनी की सभाओं को पूछ सकता है। कंपनी में जितने भी डायरेक्टर्स होते हैं, जितने भी सदस्य होते हैं, उन सबकी मीटिंग्स के लिए भी पूछ सकता है। तो इतना सब कुछ तैयार कर लीजिएगा। और फिर भी अगर पूरे bcom में कहीं दिक्कत आ रही हो तो ये हमारा नंबर है, यहाँ से आप संपर्क करिए, आपको कहीं पर भी हम असुविधा नहीं होने देंगे। एग्जाम तक हम आपके साथ, हमारे जो भी बैचेस हैं, अगर आप हमसे जुड़ते हो तो एग्जाम तक आपका पूरा पूरा हम साथ देते हैं। और PDF classes, recorded classes, live classes, sorry PDF के माध्यम से, रिकॉर्डेड क्लासेस के माध्यम से, लाइव क्लासेस के माध्यम से हम आपके पास तक सारा कंटेंट पहुंचाते हैं। और उसके साथ साथ में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी इसी तरह से प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन वहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छे से होते हैं। तो कैसा लगा ये ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।